जी अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में मैं आपको आ, कुछ गाइड करूँगा BIOMETRIC VERIFICATION के हवाले से। जब भी किसी मेडिकल स्टोर या PHARMACY के लिए आप लाइसेंसिंग के लिए अप्लाई करते हैं, यानी कि centralised drug sale licensing CDSL public portal के थ्रू, उसमें आपकी एक रिक्वायरमेंट होती है कि आपने BIOMETRIC VERIFICATION जो अपनी रसीद वो भी साथ देनी होती है। और on the time of inspection जो रिलेटेड ड्रग इंस्पेक्टर होता है वो ये BIOMETRIC VERIFICATION को भी चेक करेगा, वेरीफाई करेगा जो आपने अपलोड की होगी। अब ये जो BIOMETRIC VERIFICATION है ये कहाँ से बनती है? ये आपका कोई भी NADRA का जो ई सहूलत सेंटर होगा नियर बाय, आप वहाँ पे जा सकते हैं। आप उनके मिनिमल चार्जेस पे करके वो जो BIOMETRIC VERIFICATION है अपनी वो करवा सकते हैं। और ये BIOMETRIC VERIFICATION जो है ये पब्लिक पोर्टल के अलावा आपने अपने पास भी सेव रखनी है along with the original documents. जब ड्रग इंस्पेक्टर विज़िट करेगा तो इसको वेरीफाई करेगा और इसका मतलब ये है कि आपने बायोमेट्रिक जो है वो NADRA से आप उसके सिस्टम के अंदर एंटर हो चुके हुए हैं और आपको अब कोई दुश्वारी नहीं आएगी, ठीक है। तो ये एक नई ऐसी कंडीशन है, ये प्री रिक्विजिट है जो कि लाइसेंसिंग के टाइम पे आपने पूरी करनी है। अब इसमें यह है कि कुछ लोगों का एक इशू आता है कि आपका फिंगरप्रिंट जो है वो काम नहीं करता, या आप आपने देखा होगा कि बायोमेट्रिक मशीन्स होती हैं डिफरेंट, आप अपना THUMB IMPRESSION लगाती हैं, सारे फिंगर्स को ट्राई करते हैं लेकिन आपका फिंगरप्रिंट काम नहीं करता। इस चीज़ को भी मद्देनज़र रखते हुए डिपार्टमेंट जो है उन्होंने ये स्टेप लिया कि जिस बंदे को कोई इस तरह की प्रॉब्लम पेश आ रही है कि उसका फिंगरप्रिंट काम नहीं कर रहा, THUMB IMPRESSION जो है वो नहीं लगता, उसको कोई ऐसी बीमारी है, कोई इलनेस है, कोई जेनेटिक डिसऑर्डर इस तरह का है, या उसकी कोई एम्पुटेशन है कि फॉर एग्जांपल कुछ हमारे लोग हैं जैसे किसी का कोई एक्सीडेंट हो गया तो उसका हाथ नहीं है, फिंगर नहीं है, या फिर उसके जो THUMB IMPRESSIONS है वो गायब हो चुकी हैं, या एज का फैक्टर कुछ ऐसा है कि उसके THUMB IMPRESSION नहीं लग सकते, इस तरह से डिफरेंट फैक्टर्स हैं, ठीक है। अब इस सब में क्या कर सकता है ऐसा इंसान कि वो एक सर्टिफिकेट लेंगे अपने जो नियर बाय जो आपके सेकेंडरी या टर्शरी केयर हॉस्पिटल्स हैं, आप अपने T H Q D H Q से या फिर किसी स्पेशलाइज्ड जो हेल्थ केयर डिपार्टमेंट है उसके अंडर जो हॉस्पिटल्स हैं वहाँ से आप एक सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं अपने नाम पे कि मेरा ये इशू है, कोई बीमारी की वजह से, एम्पुटेशन की वजह से, या मेरे THUMB IMPRESSIONS नहीं है। ये आप NADRA के सेंटर में जमा करवा देंगे। जब ये जमा करवा देंगे NADRA इसको वेरीफाई कर लेगी, ठीक है, और आपको आपको ये बता दिया जाएगा कि जी, आपको ये कह दिया जाएगा कि अब आपका जो एप्लीकेशन के लिए ये प्रोसेस है ये क्लियर है, ठीक है। तो आप उस वो जो प्री रिक्विजिट है वो आप उस तरह से एड्रेस कर लेंगे अपना। अदरवाइज़ तो अगर आपका THUMB IMPRESSION नहीं है तो आप NADRA ई सहूलत पर जाएंगे भी तो वो उस तरह से आप वो लगेगा नहीं आपका थंब इम्प्रेशन। और आप अगर थंब इम्प्रेशन नहीं है आपके पास, BIOMETRIC VERIFICATION नहीं होगी, वेरिफिकेशन नहीं होगी तो आप लाइसेंसिंग के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। लाइसेंसिंग के लिए अप्लाई नहीं करेंगे तो आपका लाइसेंस बन के नहीं आएगा pharmacy या मेडिकल स्टोर का। इसीलिए आप का अगर थंब इम्प्रेशन नहीं लग रहा तो आप हॉस्पिटल से सर्टिफिकेट बनवाएंगे और इसको आप नादरा को दे देंगे, नादरा इसको वेरीफाई कर लेंगे और फिर आपका जो स्टेप होगा वो क्लियर हो जाएगा। इसमें मैं आपको पढ़ के भी सुना देता हूँ ताकि आपकी बेटर अंडरस्टैंडिंग हो। This is with respect to the BIOMETRIC VERIFICATION of PROPERITOR and qualified for the purpose of issuance of drug sale license. The centralized drug sale licensing public portal has provided an option for the applicant to upload the NADRA e-Sahulat biometric verification. कि आपका जो CDSL का पब्लिक पोर्टल है उसके ऊपर एक जगह है जहाँ पे आपने वो नादरा की ई सहूलत सेंटर से मिली हुई BIOMETRIC VERIFICATION को अपलोड करना है। In the checklist namely fingerprint, वो फिंगरप्रिंट लिखा होगा वहाँ पे, of the PROPERITOR and qualified person for every CDSL public portal application. तो ये प्रोपराइटर और क्वालिफाइड दोनों की अपलोड करनी होती है। NADRA has a system in place for citizens who are unable to obtain the NADRA e-Sahulat biometric verification due to illness, बीमारी की वजह से, जेनेटिक कंडीशंस, कोई जेनेटिकली फैमिली ओरिएंटेड कंडीशन की वजह से, एम्पुटेशन कि कोई एक्सीडेंटल या आ, कोई ऐसा जुज़्व है जो कटा हुआ है हाथ का या फिंगरप्रिंट का, एज, उम्र और अदर फैक्टर्स या इससे रिलेटेड कोई भी ऐसे इश्यूज जिसकी वजह से आप बायोमेट्रिक नहीं करवा पा रहे। NADRA exempt the thumb impression requirement on the CNIC after receiving and verifying a medical certificate. जो नादरा है वो इस चीज़ की ऑप्शन, ये जो एग्जम्पशन दे देती है कि आप अपनी बायोमेट्रिक करवाएं, ठीक है, और वो CNIC भी आपका काम हो जाता है। अगर आप एक रिसीव करते हैं सर्टिफिकेट और नादरा वेरीफाई कर लेता है जो आप हॉस्पिटल से कर रहे हैं, from the panel of doctors of the tertiary and secondary government hospitals, ये जो पैनल ऑफ डॉक्टर्स हैं इनसे आप अपना मेडिकल वो बनवा लेंगे सर्टिफिकेट और वो नादरा को जमा करवा देंगे और नादरा आपको एग्जम्पशन दे देगी, stating the medical issue necessitating the exemption of the thumb impression requirement. ठीक है, you are therefore directed to guide such CDSL PP applicant accordingly for the submission of an evidence in his or her name from the office of NADRA declaring an exemption for the thumb impression requirement. और ये जो एग्जम्पशन होगी आप इसको अपलोड कर देंगे और साथ ही साथ ये अपने पास रखेंगे ताकि जब आपकी आपका विज़िट हो तो आप ये अपना सर्टिफिकेट जो है ये भी दिखा सकें और आपकी जो जो आपने अप्लाई किया हुआ है अपना सर्टिफिक सर्टिफिकेट की बेस पे और डॉक्यूमेंटेशन की बेस पे अपनी लाइसेंसिंग के लिए, तो वो जो लाइसेंसिंग का स्टेप है वो भी क्लियर हो जाए। तो जो ड्रग इंस्पेक्टर आपको विजिट करेगा वो आपके सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स को देख लेगा, आपकी कैटेगरी को, आपके चालान फॉर्म को, आपके एफिडेविट ऑफ प्रोपराइटर, आपके एफिडेविट ऑफ qualified person, आपने जो BIOMETRIC VERIFICATION करवाई है उसको अगर BIOMETRIC VERIFICATION नहीं है तो ये आपके जो सर्टिफिकेट को जिसकी बेस के ऊपर NADRA आपको गो अहेड दे देगा। तो अगर कोई क्वेश्चन आपके जहन में है तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.